हेलो, welcome और welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं मोमोज़ की चटनी की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैंने लिया है पानी और इसे मैंने डाल दिया है। अब हम लेंगे साबुत लाल मिर्च। तो मैंने जो लाल मिर्च है उनकी जो सीड्स होते हैं, उनके जो बीज होते हैं, उनको निकाल दिया है ताकि वो स्पाइसी कम हो। और अब मैंने चार से पाँच अनियंस लिए हैं, प्याज तो वो डाल दिए हैं। चार से पाँच टमाटर लिए हैं, वो डाल देंगे। अब अगर आपको थोड़ा सा स्पाइसी ज़्यादा पसंद है तो आप टमाटर की क्वांटिटी यहाँ पर कम कर सकते हैं। और अगर आपको नॉर्मल स्पाइसीनेस पसंद है तो आप इसी तरह से मेजर करके डालिएगा। अब मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो थोड़ा सा और डाल देंगे। अब हम इसे ढककर 30 से 35 मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में चेक करते रहिएगा, हो सकता है कि पानी कम डाला हो तो पानी जल्दी से ख़त्म हो जाए, तो थोड़ा सा और ऐड कर दीजिएगा। अब देखिए 30 मिनट के बाद जो है हमारी जो वेजिटेबल्स है जो हमने डाली है, प्याज वगैरह, वो अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए इसकी जो स्किन है ना वो पील होने लग गई है। तो यही साइन है कि बस अब हमें इसे ज़्यादा और नहीं पकाना है। तो इसमें मुझे पानी थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा था तो इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका देंगे। इससे जो पानी है वो एवोपरेट हो जाएगा। तो ये देखिए अब काफ़ी कम पानी बचा है। बस अब गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है और अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए मेरे तो ठंडा हो चुका है। तो इसे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेना है। एक स्मूथ पेस्ट तैयार करना है हमें, जैसे हमें चटनी की कंसिस्टेंसी चाहिए तो सभी को पता है कैसी होती है। अब हम इसमें SALT ऐड कर देंगे। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग SALT या फिर कम डाल दीजिए, बाद में हम वैसे भी अभी चटनी को फ्राई भी करने वाले तब डाल देंगे। तो अब एक स्मूथ पेस्ट बना देते हैं इसका। तो ये लीजिए अब पेस्ट तो रेडी है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ओ कलर कितना प्यारा लग रहा है और मैंने कोई एडिटिंग नहीं की है इसमें, सिर्फ जो लाइट है वही ऑन रखी है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। मतलब कलर देख के ही मोमोज़ की याद आ जाती है, चटनी को देख कर ही। तो मैंने कढ़ाई ली है, अब इसमें थोड़ा सा OIL डाल देंगे, इसको हल्का सा गर्म होने देंगे। अब इसमें मैंने बारीक काट के रखा है लहसुन, तो वो डाल दिया है। इसको हल्का सा सौते करना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। अभी हल्का सा गोल्डन ब्राउन भी होने लग गया है। तो अब हम इसमें हमारे जो पेस्ट हमने बनाया था वो डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। तो हमारी जो आधी चटनी बनाने की प्रोसेस है वो तो हो ही चुकी है, आधी से ज़्यादा ही हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे SOY SAUCE. तो मैंने यहाँ पर जो SOY SAUCE होता है वही लिया है, डार्क वाला नहीं यूज़ किया है। तो मैंने दो स्पून लिया, अगर डार्क वाला यूज़ करें तो पहले एक स्पून ही डालें, फिर टेस्ट करें, उसके बाद ही आप ज़्यादा ऐड करें। अब इसे पकने के लिए हल्का सा छोड़ देना है। इसमें हम डाल देंगे VINEGAR, तो दो स्पून ही मैंने VINEGAR ऐड किया है।
मिक्स कर देंगे इसे। SALT ऐड कर देंगे। अब SALT जो है अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए, जितना आपको नमक पसंद है उतना डालिए, थोड़ा सा डाल के टेस्ट कर लीजिए, फिर कम लगे तो और डालिए। अब मैंने इसमें एक चम्मच चीनी ऐड की है। चीनी इसलिए ऐड की है कि ये टेस्ट को बैलेंस कर देगा, क्योंकि हमने SOY SAUCE, VINEGAR सब डाला है तो ये टेस्ट को बैलेंस कर देता है, काफ़ी रिच टेस्ट आता है। तो ये देखिए हमारी जो चटनी है वो रेडी हो चुकी है। मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है और ये लाइट की वजह से ना थोड़ा सा गोल्डन गोल्डन सा ऊपर दिख रहा है, वो OIL है तो वो इस तरह से दिख रहा है क्योंकि वो फ्लैश ऑन कर रखा था इसलिए। तो हमारी जो चटनी है वो बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.